तो उड़ीसा के जो पांच महान संत हैं उन्होंने लिखे हैं पाँच सौ साल पहले लाखों की संख्या पे मालिका ग्रंथ, जिसको हम कहते हैं भविष्य मालिका। तो उसमें से लिखा है चार जगह के बारे में। एक जगह वो वहाँ जल रहा है और एक जगह है वहाँ पे कुछ सुनाई दे रहा है आवाज़ें, और एक ऐसे भी जगह है जहाँ पे कुछ बढ़ रहा है और एक ऐसे भी जगह है वहाँ पे कुछ घट रहा है। तो जो जल रहा है वो है उड़ीसा प्रदेश की जगत सिंहपुर जिला के अंतर्गत एक है धरतन धरतंगढ़ जंगल, वहाँ पे है ध्रुव तपस्या स्थली। और वहाँ पे पता नहीं बरसों साल पहले वो जो यज्ञ के कुंड है वहाँ पे अग्नि जो है पता नहीं कब से वो जल रहा है। जब उन्नीस सौ निन्यानवे में जब जो चक्रवाती तूफान आया था तब भी तब भी वो आग नहीं समेटा था, वो तब भी जल रहा था।
ब्रह्मा जी ने वो
और एक जगह है जहाँ पे कुछ सुनाई दे रहा है, वो है कटक जिला के अंतर्गत एक है गिरधरी मठ। तो वहाँ पे कुछ अजीब आवाज़ आ रहे हैं, बारह तरह की आवाज़ आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं किसको कुछ पता नहीं है। और एक जगह है वहाँ पे कुछ बढ़ रहा है, वो जगह है Achyutânanda Das जी के जो साधना पीठ है वो है नेमाल। नेमाल धाम में वो जो बट वृक्ष के जड़ है, वो जड़ जब गादी छुएगा तब कलयुग की अंतिम कालखंड की संकेत मिलेगा, महाप्रलय के संकेत मिलेगा। तो वहाँ पे वो जो जड़ है वो बढ़ रहा है गादी की ओर, और एक जगह है वहाँ घट रहा है। एक बहुत बड़ा सा उई का एक हुंका जो होता है वहाँ लगभग बारह फीट का वो हुंका था, अब वो घटकर बिल्कुल उसका नामो निशान नहीं है। ये वही जगह है, ये है संत बलराम दास जी जो पंच सखाओं में से अन्यतम है, वो उन्हीं के जो है ये साधना पीठ है। वहाँ पे हमारा टीम आज के पहुँच चुका है। इसके बारे में और भी विस्तृत जानकारी हम लेते हैं। हमारे साथ जुड़े हैं कानू बाबा जी। बाबा जी आपका स्वागत करता हूँ।
जय जगन्नाथ, जय पंचसखा।
तो बाबा जी ये जो जगह है, ये जो वही हुंका था ये घट रहा है और मालिका में ये खुलासा आपने भी किए थे, क्या लिखा है? पहले आप उड़िया में पंक्ति सुनाइए, उसके बाद आप हिंदी में उसके व्याख्यान देंगे।
ये है नृसिंह भट्ट
जी
भगवान जो पंचसखा बलराम दास है ना, ये यहाँ से साधन पीठ है।
जी।
यहाँ पर हुक्का जो है, यहाँ के छलिया में ये पीछे में श्वेत नाग है।
हाँ हाँ, श्वेतनाग,
ये जब झूले जाएगा, निकल जाएगा, बारह हाथ था
हाँ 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 हाँ, बारह हाथ था और बिल्कुल समेट जाएगा।
समझ जाएगा, वो प्रलय का सूचना मिलेगा, युग युग का प्रलय
हाँ, अच्छा, वहाँ से मिलेगा संपूर्ण युग अंत के सूचना, प्रलय की सूचना यहीं से मिलेगा।
मिलेगा मिलेगा।
जी
ये बलराम दास में कली तांडव गीता में यहाँ में लिखा है, नृसिंह भट्ट शंभु परे सहित जुग प्रलय संकेत, सेठा बरे स्थान रे गोपाली कुदरे आम्भ तही परे भेट, ब्रह्मशिଳा जही गोपत रहिଛି बारुणी तट प्रमाण, କୁଶଭଦ୍ରା ତେଳା ଉପୁଜିବ ସମ୍ଭାଦି ଆମ୍ଭ ସଙ୍ଗେଣ।
हाँ, कली तांडव गीता उसमें से लिखे हैं। हाँ, क्या लिखे हैं?
ଏଠି କହୁଛନ୍ତି ଯୁଗ ପ୍ରଳୟ ସମୟ ଯେତେବେଳେ ଆସିବ, ଏ ହୁଙ୍କା କ୍ରମରେ ଆସି ପହଞ୍ଚିବେ, ସମସ୍ତେ ସମାଧି ପୀଠକୁ ଆସିବେ, ଏଇ ସମାଧି ପୀଠରେ ବ୍ରହ୍ମଶିଳା ପାଖରେ ସମର୍ପଣ ହେବେ। ଯେତେବେଳେ ଏ ହୁଙ୍କାର ପତନ ଆସି ପହଞ୍ଚିବ, କୁଶଭଦ୍ରା ଧାରକୁ ଗୁପ୍ତରେ ଗୋଟାଏ ଧାର ଫିଟିବ। ଏ ସ୍ଥାନରେ କ'ଣ ହେବ ନା ନା ଯୁଗ ଶେଷର ଯୁଗର ପ୍ରଳୟ ସୂଚନା ଦେଖାଯିବ ବୋଲି ମହାପୁରୁଷ କହୁଛନ୍ତି।
अच्छा, तो यहाँ पे एक नदी है, उसका नाम है कुशभद्रा, और वहाँ से एक गुप्त जो धारा वो खुल जाएगा अपने आप, और तब जाके वो युग अंत का हाँ शिशुभद्रा धारा, हाँ नदी जो है कि वो कहलाएगा, उसका नाम होगा शिशुभद्रा।
କୁଶଭଦ୍ରା धारा है, खुल जाएगा। एक एक धारा होगा, इसका नाम होगा शिशुभद्रा होगा। एक नया नदी नदी निकलेगा, शिशुभद्रा।
तो वहाँ से क्या लिखा है?
गरुड़ गीता में भी लिखा है, महापुरुष अच्युतानंद गरुड़ गीता में वो भी लिखा है, कुशभद्र धारा जो निकलेगा, एक नदी होगा, इसका नाम है शिशुभद्रा होगा,
हम्म हम्म हाँ हाँ अच्छा अच्छा, तब तब क्या होगा कि जब वो गुप्त धारा निकलेगा और ये जो उई होगा वो बिल्कुल नीचे समझ जाएगा, और तब जो है युग अंत का और प्रलय का जो है संकेत मिलेगा।
मिलेगा।
अच्छा अच्छा, तो मतलब अभी जो है प्रलय लीला लगभग शुरू हो चुका है
शुरू हो चुका है, शुरू हो गया, दो हज़ार उन्नीस में हो गया, आरंभ हो गया।
अब।
दो दो सौ दो सौ चौबीस में, दो हज़ार चौबीस में वो टेलर चलेगा।
आ, हाँ अच्छा, अब आप बोल रहे थे कुछ जो कि तीन साल और तीन महीना कुछ बाकी है, वो क्या है?
वो चौबीस के चौबीस पर शुरू होगा, सत्ताईस में म्लेच्छ संहार होगा,
दो हज़ार चौबीस से शुरू होगा, सत्ताईस और उसके तीन महीने तक वो मेल संगर शुरू हो जाएगा सारी पृथ्वी में।
महीने म्लेच्छ संहार हो जाएगा सारी पृथ्वी में।
अच्छा, मतलब युद्ध भी होगा या फिर कुछ प्राकृतिक आपदाएं भी आएंगे?
नहीं, युद्ध भी युद्ध होगा, प्राकृतिक विपर्जय भी होगा होगा वो भी आएगा,
प्राकृतिक आपदाएं वो वो भी आएगा। अच्छा, तो फिर वो जो जगह है, एक जगह जल रहा है, एक जगह कुछ सुनाई दे रहा है, एक जगह बढ़ रहा है, और ये ये जगह है कुछ घट रहा है।
घट रहा है।
और भी कुछ संकेत मिलेगा क्या?
नहीं, यहाँ पर एक पांच कूद है ना,
पांच कुद है। अच्छा, वो भी गुप्त में है, कब निकलेगा वो?
गुप्त में है। एक एक ब्रह्मशिला है, जब भगवान जी ए, नारायण इसका वाहन गरुड़ से महालक्ष्मी महालक्ष्मी में आया था।
हम्म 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 हाँ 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 अच्छा,
यहाँ पे एक दक्षिणेश्वर महादेव है ना, यहाँ से गरुड़ है, शिव शंकर भी है, ए, वृषभ भी है।
महादेव हैं। हाँ हाँ जी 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 हम्म हम्म
वो पाँव में चल चल कर यहाँ समाधि पर आया था।
अच्छा, पे, पे, पैदल जो है वो चाल, हाँ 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 अच्छा, ओके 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 हाँ हाँ एक शिला रह गया, ब्रह्मशिला उसको कहते हैं।
जो पाँव पर आया था, जहाँ पर घट गया खाड़े को वो आशीर्वाद कर रहा है, उसे एक शिला रहता है, इसका ब्रह्मशिला कहता है। यहाँ पर है ब्रह्मशिला,
ओके ओके ओके, चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया।
महालक्ष्मी का नारायण का ब्रह्मशिला यहाँ पर है।
यहाँ पे है। अच्छा अच्छा, हाँ हाँ समाधि के पास में ही है।
वो यहाँ पर है, वो जो समाधि है ना, वो समाधि पर है।
चलिए बहुत बढ़िया। और भक्तों के जो एकत्रीकरण, जो परीक्षा, ये भी स्थल यहाँ पे होगा,
ये सोल मंडल है, जगन्नाथ महाप्रभु का सोलह मंडल है।
सोलह मंडल। हाँ हाँ हाँ
सोलह मंडल में ए, सबसे बड़ा गुप्त स्थान है प्राची।
ये ये जो ये ये जो बलराम जो पीठ है, Balarâma Das की जो पीठ है, ये किस मंडल के अंतर्गत आता है?
ये वो होता है प्राची मंडल, मंगला मंडल।
मंगला मंडल। अच्छा अच्छा, उसके अंतर्गत आता है
यहाँ तक ये जो प्राची का एक जोहल ग्राम है ना, ये जहाँ पे जो भोला बाबा का आश्रम है ना, वो लिखा है पंचसखा ग्रंथ में।
जोहल ग्राम। हाँ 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 वहाँ पे लिखा है।
यहाँ से जगन्नाथ है, जाएंगे।
हाँ, हम वहाँ पे भी जाएंगे, वहाँ पे भी हम जाएंगे।
यहाँ पे एक लीला होगा। और प्राची में जो सोलह मंडल सोलह मंडल है ना, सब भक्त एकजुट होगा।
अच्छा हाँ अच्छा, वहाँ पे एकजुट होगा।
वो प्राची के आद्य लीला यहाँ पर होगा और समाप्त का कोणार्क अवधूत मठ है, श्री अनंत अवधूत मठ।
जी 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 अवधूत मठ बाना बाबा वहाँ पे हैं।
यहाँ के पोथी भी अब है, एक एक लाख पोथी भी सुरक्षित है।
वहाँ पे एक, एक लाख पोथी भी है। चलिए एक वहाँ पे भी हम वहाँ पे भी हम जाएंगे और हमारे नेशनल मीडिया उसको कवर कर रहा है, तो उड़ीसा के अलावा बाकी जो प्रदेश है उनको भी हम दिखाएंगे कि लाखों के पैमाने पर वहाँ पे पोथियाँ भी है।
हमारा साथ जाएगा और दर्शन करेगा।
चलिए बाबा जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत ही महत्वपूर्ण जो तथ्य है वो हमारे दर्शक तक आपने पहुँचाए। आपको हमारे चैनल की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।
जय जगन्नाथ, जय पंचसखा।
तो फिर ये वही जगह है जो मालिका में लिखा गया है कि एक जगह जल रहा है, एक जगह वो सुनाई दे रहा है, और एक जगह है जहाँ पे कुछ बढ़ रहा है और एक जगह है कुछ घट रहा है। जल रहा है जो है वो है ध्रुव तपस्या स्थल, और घट रहा है जहाँ सुनाई दे रहा है वो है गिरधरी मठ। वहाँ पे कुछ अजीब तरीके के ग्यारह बारह आवाज़ें आपको सुनाई देगा। और जहाँ पे बढ़ रहा है वो है नेमाल गादी। जैसे कि लिखा है कि जब बरगद का जड़ छुएगा गादी तब मिलेगा युग अंत का संकेत। और ये वही जगह है जहाँ पे घट रहा है। वो जो उई का हुक्का था लगभग बारह फीट की ऊंचाई पर था, आज इसके नामो निशान नहीं है, जबकि बिल्कुल वो समेट गया है। जब ये पूरी तरीके से, जब वो छोटा छोटा कुछ भी दिख रहा है, जब ये पूरी तरीके से समेट जाएगा तब मिलेगा युग अंत का बड़ा संकेत। तो ये सब हम आपको डराने के लिए नहीं कर रहे हैं, जबकि मालिका हमेशा जो है समाज को एक सचेतन की वार्ता दे रहा है, वो आप तक पहुंचाने के लिए हमारा चैनल छोटा सा प्रयास कर रहा है। कैसा लगा आज का ये वीडियो बताइए comment बॉक्स में। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा।